नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नियूज में मेरे तिनसेन भारती अज हम बात करेंगे मकर संक्रांती के लिए करें मकर संक्रांती को देश के लगवग हिंसों में बड़े ही धूंधाम के साथ मनाया जाता है इस दिन पवित्रे नदियों में अशनान दान और पूजन का विशेस महत्व है माना जाता है कि इस दिन सूर्ज दर्शनाईन से उतराइन होते हैं साथी सूर्ज धनूरासी से निकल कर मकर रासी में परवेश करते हैं मकर रासी में सूर्ज के परवेश करने के कारण ही इस दिन को मकर संक्रांती कहा जाता है इस परव के साथ ही करीब एक महीने से जारी खरमास भी समाप्थ हो जाती है और रुक हुए सभी सुमकार्ज शुरू हो जाते हैं ऐसे में यह कहा जाता है कि इस साल मकर संक्रांती 14 की है अखिन संक्रांती मनाया जाए कि सब्सक्रांद परिवर्तन कर अखर उस कार या तो उसकाल को मकर संक्रांद्य का का जाता है वार अलग-अलग पंचांगों के अनसार सुर्ज का मकर्रासी निफर्व्यश करना तर र儿कंड के Mm वालों की माने तो सूर्ज अथ से पहले यदि मकरासी में सूर्ज परवेश करता है तो इस दिन पुन्निकाल रहेगा अगर रातरी में मकरासी परवेश करता है तो अगले दिन पुन्निकाल माना जाता है यानि कि सोला घटी पहले और सोला घटी बाद का समय जो होता है वह करें कि नी में आंका जाता है इस दिन कि गए दान को महपुन्य की परराप्ति होती है मगा थे दिनार कणि करने से यह जाए है कि मखर संकडरral產 uniform मनाने की बात कही जा रही है तो परसानी सुरू होती है पंचांगों के अलग-अलग पंचांगों में सूर्ज के मकरासी में जाने का अलग-अलग समय से इसके बाद विवाद की सुरुवात होती है मरकांडे पंचांग के अनुसार दो पहर दो बज कर 29 मिनट पर मकरासी सूर्ज परवेश कर रहे हैं और पुर्ण काल सनिवार को 6 बज कर 27 बजे से होता है बद्री कहासी पंचांग के अनुसार दो पहर में दो बचकर 29 वसतापदी के अनुसार दो पहर के 1 बचकर 21 मिनट पर सुर्ज मकर रासी में परवेश कर रहे हैं जबकि अन्नपूर्णा पंचांग के अनुसार 14 जनवरी की रात 8 बच कर 18 मिनट पर सुर्ज मकर रासी में परवेश करेंगे और 4 बच कर 18 मिनट पर ये उस रासी में परवेश कर रहे हैं हनवान पंचांग के अनुसार रात के 10 बच कर 19 मिनट पर अधित पंचांग के अनुसार रात के 8 बच कर 12 मिनट पर कनेस आपा के अनुसार रात के 8 बच कर 1 मिनट पर हरसी केस यानि इसे हम हरी हर पंचांग के अनुसार रात के 8 बच कर 49 मिनट पर हरसी केस सिव मूर्ति के अगर हम इन पंचांगों की माने तो दो अलग-अलग तीथियों में मकर संकरांती का परवेस हो रहा है एक तो पंचांगों की माने तो 14 जनवरी को और दूसरी पंचांगों की माने तो 15 जनवरी को जो है सूर्ज मकर रासी में परवेस कर रहे हैं यही वह कारण है जिसके चलते लोगों की मन में यह संका उत्पन है कि हम 15 जनवरी को मनाए या फि के हां प्रिसी केस प्रंचंग और महवीरी प्रंचंग के अनुसार अगर आपका समय निधारित होता है तो जो है आप 15 जनवरी को इसका सूब दिन माना जा सकता है बिहार और बिहार से जल्डवी और वेसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे जिए जाजद धन्यवाद